नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। india इस साल sco को होस्ट कर रहा है, उसमें बहुत सारे बायलैटरल मीटिंग्स चल रहे हैं। इस टाइम पे क्या हुआ कि जो sco के मेंबर्स कंट्रीज हैं उनके जो रक्षा मंत्री हैं उनकी मीटिंग हो रही है दिल्ली में। इस मीटिंग को होस्ट कर रहे हैं भारत के defance minister Rajnath_Singh जी। उसमें क्या हुआ कि उन्होंने जो अन्य देश थे, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Russia, China, इन सब के defance minister से मुलाकात की। लेकिन जब अन्य देशों के defance minister से मुलाकात की तो उनसे हाथ मिलाया, लेकिन जब china के defance minister से मुलाकात की तो उनसे हाथ नहीं मिलाया, दूर से नमस्ते कर लिया। उन्होंने बॉडी लैंग्वेज से यह जाहिर कर दिया कि किस तरह से हमारे और आपके रिलेशन है। बॉडी लैंग्वेज जो है इंटरनेशनल रिलेशन में बहुत ज़्यादा मैटर करती है। जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब लास्ट टाइम पुतिन से मिले थे तो उनको गले नहीं लगाया था, लेकिन पहले क्या होता था, जब भी पुतिन से मोदी मिलते थे तो उनको गले लगाते थे, लेकिन लास्ट टाइम ऐसा नहीं हुआ था sco की मीटिंग में जब हेड ऑफ स्टेट मिल रहे थे। इवन दो कि शी जिनपिंग और शहबाज शरीफ को स्माइल भी पास नहीं की थी। इससे यह क्लियर संदेश दिया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वेस्टर्न कंट्रीज को और पूरे वर्ल्ड को कि जब कोई व्यक्ति जो हमारा मित्र है लेकिन कुछ ऐसे कार्य करता है जो दुनिया के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, तो हमारे और उसके जो बॉडी लैंग्वेज है उसमें कितना फ़र्क आ जाता है। ये एक क्लियर मैसेज था। और वही हुआ है जब china के defance minister हैं जो india आए हुए थे, ली शिंगफू, जो पिछले साल ही defance minister बने हैं, उनसे Rajnath_Singh जी ने हाथ नहीं मिलाया, ना कोई स्माइल पास किए, बस सिंपली नमस्ते कर लिया है। क्योंकि जिस तरह से किसी नॉर्मल अतिथि का हम स्वागत करते हैं उसी तरह से। और उन्होंने इस बात को भी रेज किया है कि जो डिसएस्केलेशन है वो तभी बढ़ेगी जब आप डिसएंगेजमेंट बढ़ाओगे बॉर्डर एरियाज पे, क्योंकि जो ये डेवलपमेंट हो रही है बॉर्डर एरियाज पे मिलिट्री की, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है हमारे बायलैटरल एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट्स की, ये in the future problem create कर देगी। इस वजह से ये लॉजिकली तभी पॉसिबल है जब डिसएंगेजमेंट होगी, तभी डिसएस्केलेशन भी होगी, अदरवाइज एस्केलेशन बढ़ सकती है अगर ऐसा नहीं हुआ तो। सिंपल सी बात है कि india ने इस बात को राइज किया है कि जो 2020 में गलवान में हुआ बिल्कुल भी ठीक नहीं था, और उसके बाद अभी arunachalpradesh के तवांग में हुआ था। इस वजह से आप ऐसा करो कि जो भी हमारा एग्रीमेंट है उसका पालन हो और इन द फ्यूचर ऐसा कोई प्रॉब्लम ना आए, Rajnath_Singh जी ने क्लियर किया है। और साथ ही साथ में क्या हुआ है कि इनके ऊपर, शी लिंगफू के ऊपर 2018 में अमेरिका ने सैंक्शंस लगा दिया था काटसा के तहत, क्योंकि ये रसिया से वेपन खरीद रहे थे और रसिया को उसने सैंक्शंस कर रखा था, क्योंकि क्राइमिया 2014 में जब से लिया है उसके बाद से अमेरिका रसिया के ऊपर टारगेट करता ही रहता है और वो बेसिकली वो उसका आपस का कोल्ड वार का दुश्मन है, तो ये जल्दी ख़त्म नहीं होने वाला। इसी वजह से china भी इसके दबाव में आ जाता है कभी कभार। pakistan के जो defance minister हैं वो भी india आने वाले थे, लेकिन वो नहीं आए और उन्होंने इस मीटिंग को वर्चुअली अटेंड किया था। बाकी जितने भी sco के मेंबर्स कंट्रीज हैं उनके defance minister दिल्ली आए थे 2 दिन की विजिट पे। इसके साथ ही साथ में अब फॉरेन मिनिस्टर्स की भी मीटिंग होने वाली है 4 मई को, जो गोवा में होगी, जिसमें pakistan के भी foreign minister bilawalbhutto Zardari भी आने वाले हैं और बहुत ज़्यादा ये न्यूज़ चर्चा में रहेगी कुछ दिनों तक। हालांकि एस जयशंकर साहब ने क्लियर कर दिया है कि भाई हम कोई बायलैटरल मीटिंग नहीं करने वाले हैं bilawalbhutto Zardari से, क्योंकि हमें नहीं चाहिए उनसे कोई बातचीत करने में, हम बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हैं। क्योंकि होता क्या है, sco की एक तो सामूहिक मीटिंग होती है और फिर वन टू वन मीटिंग होती है। जिन देशों से बात करना चाहते हैं, आपस में जो मित्र देश होते हैं, लेकिन पाकिस्तान के साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। ये यह जयशंकर साहब ने पहले ही क्लियर कर दिया है। हालांकि लास्ट टाइम जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शी जिनपिंग से मिले, उस टाइम पे शी जिनपिंग से मोदी ने बात भी की थी और लिटरली इसकी वीडियो है और हाथ भी मिलाया था और स्माइल्स वगैरह भी पास की थी। तो उसके बाद क्या हुआ कि फिर तवांग में हो गया और बहुत ज़्यादा जो डिसएंगेजमेंट की बात चल रही थी वो प्रॉपर हुआ नहीं, क्योंकि china अभी भी मिलिट्री बिल्डअप कर रहा है। हाल ही में न्यूज़ में था कि दोबारा से वो मिलिट्री स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है बॉर्डर एरियाज में। तो इन द फ्यूचर ये देखने वाली बात होगी कि किस तरह से india और china के रिलेशन जाते हैं, क्योंकि ट्रेड इम्बैलेंस जो है india को काफ़ी भारी पड़ रहा है china का, लेकिन india लिटरली अभी भी निर्भर करता है china के ऊपर। इसी वजह से बिलियन डॉलर में ट्रेड है india और china का। अदरवाइज अगर india निर्भर नहीं कर रहा होता तो ट्रेड इम्बैलेंस की वजह से india को नुकसान हो रहा है, india अब तक व्यापार बंद कर देता china के साथ, लेकिन ऐसा कर नहीं सकता है क्योंकि प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट हो जाएंगी, कुछ चीज़ें हैं जो india में बहुत महंगी हो जाएंगी।